दोस्तों, मैं आपको वीडियो की शुरुआत में ही बताना चाहूँगा कि आप हमारे वीडियो को देखकर कोई भी एमसीएक्स के ऊपर ट्रेडिंग ना करें। हमने कभी भी हमारे वीडियो से आपको एमसीएक्स के ऊपर ट्रेडिंग की सलाह नहीं दी है। हमने हमारे वीडियो से लगातार गोल्ड और सिल्वर के ऊपर हमारा सिर्फ नज़रिया यानी कि विश्लेषण ही शेयर किया है। तो अगर आप हमारा वीडियो देखकर कोई भी ट्रेडिंग करते हो तो आपको अपने रिस्क के अनुसार ही काम करना चाहिए, क्योंकि हमने आपको कभी भी हमारे वीडियो से कोई भी ट्रेडिंग की सलाह नहीं दी है। हम ये ज़रूर कहेंगे कि हमने हमारे वीडियो से लगातार इन्वेस्टमेंट की ही बात की है, तो कृपया ये बात को ध्यान में रखें। दोस्तों, कल भारतीय समय अनुसार शाम को सात बजे अमेरिका के अंदर महत्वपूर्ण US ADP non farm employment change का डेटा आ चुका है। मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था ये डेटा एक लाख उनचास हज़ार पे आ सकता है, लेकिन एक्चुअल में डेटा आया है एक लाख चालीस हज़ार पे, यानी कि मार्केट के एक्सपेक्टेशन से ये डेटा नीचे आया है, जो डॉलर इंडेक्स के लिए निगेटिव है और गोल्ड सिल्वर के लिए पॉजिटिव है। उसी तरह से दूसरा महत्वपूर्ण डेटा अमेरिका के अंदर आया है यूएस जॉल्ट्स जॉब ओपनिंग का। मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था ये डेटा 8.800 मिलियन पे आ सकता है। एक्चुअल में डेटा आया है 8.863 मिलियन पे, यानी कि मार्केट के एक्सपेक्टेशन से थोड़ा ही ऊपर ये डेटा आया है। तो ये डेटा गोल्ड और सिल्वर के लिए न्यूट्रल है और डॉलर इंडेक्स के लिए भी ये डेटा न्यूट्रल है। फेडरल रिजर्व के चेयरमैन पॉवेल की स्पीच थी और ये स्पीच उन्होंने उनके पार्लियामेंट मेंबर्स के सामने दी है। ये स्पीच से हमें पता चलता है कि फेडरल रिजर्व के चेयरमैन पॉवेल सोचते हैं कि इंटरेस्ट रेट वो जल्दी नहीं काटेंगे, लेकिन उसके साथ उन्होंने ये भी बताया कि ये साल इंटरेस्ट रेट कट जरूर आएगा। तो दोस्तों, आपको ये बात को समझना है कि नैरेटिव अभी चेंज हो रहा है। हमने आपको हमारे प्रीवियस वीडियो से भी ये लगातार बताया है कि अगर आप फेडरल रिजर्व के मेंबर की स्पीच सुनते हो तो आपको पता चलेगा कि उन्होंने अभी इंटरेस्ट रेट बढ़ाने के बारे में बोलना बंद कर दिया है और वो अभी बोल रहे हैं कि इंटरेस्ट रेट को काटना चाहिए, लेकिन वो कब काटना चाहिए ये महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, ये नैरेटिव जो चेंज हो रहा है इसे आप समझ के लो। हम इंटरेस्ट रेट बढ़ाने के साइकिल के पीक के पास आ चुके हैं और यहाँ से अभी इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ेंगे।
बातें अभी हो रही है कि इंटरेस्ट रेट कट कब किया जाए, तो जल्दी ही इंटरेस्ट रेट कट का साइकिल शुरू होने वाला है, ना कि बढ़ाने का साइकिल। तो ये बात को कृपया समझ के लो। हमारे कुछ यूट्यूब के व्यूअर्स हमें कमेंट करके बता रहे थे कि उन्हें हमारे मेंबरशिप को ज्वाइन करना है, लेकिन उन्हें ज्वाइन का बटन नहीं दिख रहा है। तो मैं उन्हें बताना चाहूँगा कि अभी जो आप ये वीडियो देख रहे हो, ये वीडियो के ठीक नीचे आप सब्सक्राइब का बटन देख रहे होंगे। तो कृपया सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बाद आप देखोगे कि उसके बाजू में ही ज्वाइन का बटन है, यानी कि आप जो ये वीडियो देख रहे हो उसके नीचे ही आप ज्वाइन का बटन देख सकते हो। उसी तरह से अगर आपको ये ज्वाइन का बटन अभी नहीं दिख रहा है तो आपको हमारा चैनल का नाम तो दिख रहा होगा, जो है Gold Silver Forecasting. ये चैनल के नाम के ऊपर आप क्लिक करें तो आपको हमारे होम पेज पे लेके जाएगा। दोस्तों, ये होम पेज के ऊपर आप फिर से एक बार सब्सक्राइब और ज्वाइन का बटन देख सकते हो। तो आप ज्वाइन बटन के ऊपर क्लिक करके हमारे चैनल के मेंबर बन सकते हो। मैंने आपको लगातार बताया है कि अगर आप हमारे चैनल के मेंबर बनते हो तो आपको बहुत ही महत्वपूर्ण ऑपरेटर्स के डेटा का एनालिसिस मिल सकता है। आप सबको पता है गोल्ड सिल्वर का मार्केट ऑपरेटर्स ही रन करते हैं और इसे मैनिपुलेट करते हैं और हमें ये ऑपरेटर्स के डेटा मिलते हैं और हमें पता चलता है कि ऑपरेटर्स ने कहाँ पर पोजीशन बनाई है। और इसीलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ कि अगर आप गोल्ड सिल्वर के अंदर रेगुलरली काम करते हो तो आपको हमारे चैनल का मेंबर बनना चाहिए। और वीडियो के अंदर हमने आपको बताया है कि आप किस तरह से हमारे चैनल के मेंबर बन सकते हो। इंटरनेशनल मार्केट में गोल्ड ने नया लाइफ टाइम हाई बना लिया है। दिसंबर 2023 में जो गोल्ड ने नया लाइफ टाइम हाई लगाया था, इसके ऊपर कल गोल्ड क्लोज हुआ था और गोल्ड आज इसके ऊपर ही काम कर रहा है। पिछले पाँच से छः दिनों के अंदर आप देख सकते हो गोल्ड के अंदर एक बहुत ही बड़ी तेजी बनी है। इतनी बड़ी तेजी बनने के बाद पॉसिबल है कि आने वाले दिनों में गोल्ड कंसोलिडेट हो सकता है। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं कंसोलिडेशन की, ना कि कोई बड़ी गिरावट की। मेरा एनालिसिस मुझे ये बताता है कि यहाँ से गोल्ड के अंदर कोई भी बड़ी गिरावट नहीं आनी चाहिए और इसका रीज़न ये है कि फरवरी 2024 में बहुत सारे लोग गोल्ड के ऊपर निगेटिव थे और गोल्ड के अंदर उसके बाद ही पाँच से छः परसेंट की बहुत बड़ी तेज़ी कुछ ही दिनों में बनी है। तो जो लोग अभी निगेटिव है, ये रैली को मिस आउट कर चुके हैं। और उसी समय पर हमने आपको बताया कि गोल्ड के वीकली चार्ट के ऊपर हिस्टोरिकल ब्रेकआउट है। तो स्मार्ट मनी चाहेगा कि जिन्होंने ये रैली को मिस आउट किया है, वो इसे फिर से खरीद ना पाए। यानी कि दोस्तों, गोल्ड की तेज़ी ये जो बन रही है, उसके अंदर कम से कम पार्टिसिपेंट हो, ताकि स्मार्ट मनी बड़ा पैसा कमा सके। मैंने आपको ये चीज़ को हमारे वीडियो से बताया है। मैं मानता हूं कि आने वाले दिनों में गोल्ड कंसोलिडेट कर सकता है, लेकिन दोस्तों गोल्ड के अंदर शायद ही बड़ी गिरावट आए और इसका रीज़न हमने आपको वीडियो में क्लियरली बताया है। सिल्वर के अंदर भी एक बहुत ही अच्छी तेज़ी बन रही है। सिल्वर ने भी हॉरिजॉन्टल ट्रेंड लाइन से ब्रेकआउट दिया है। उसी तरह से सिल्वर 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर है। हमें लगता है सिल्वर के अंदर भी तेज़ी यहाँ से थोड़ी और बढ़नी चाहिए, लेकिन दोस्तों आने वाले समय में सिल्वर के अंदर भी कंसोलिडेशन पॉसिबल है। दोस्तों मैं गिरावट की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ कंसोलिडेशन की। तो ये वीडियो का सारांश ये है कि गोल्ड के अंदर कुछ ही दिनों में एक बहुत ही बड़ी तेज़ी बनी है। पॉसिबल है कि आने वाले दिनों में गोल्ड कंसोलिडेट कर सकता है। इसका ये मतलब नहीं है कि गोल्ड के अंदर एक बड़ी गिरावट आएगी। मैंने आपको क्लियरली बताया है कि फरवरी 2024 में बहुत सारे लोग गोल्ड के ऊपर निगेटिव थे और उन सब ने ये रैली को मिस आउट किया है और उसी समय पर गोल्ड ने वीकली चार्ट के ऊपर हिस्टोरिकल ब्रेकआउट दिया है। तो स्मार्ट मनी चाहेगा कि कम से कम लोग पार्टिसिपेट करें ये रैली के अंदर, ताकि स्मार्ट मनी बड़ा पैसा बना सके। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.